दोस्तों आज हम बात करेंगे बांगलादेश वर्सिस इंडिया के बीच में जो फर्स्ट ODI मैच खेला जाएगा बात करेंगे दोनी टीमों की प्लेइंग लवन की और मैं आपको काफी important records भी बताने वाला हूँ जब दोनी टीमें एक दूसरे के against खेलती हैं तो कौन से players अच्छा performance करते हैं साथ में इस ground में कौन से players अच्छा performance करते हैं सारे important records में आपको बताने वाला हूँ इंडिया में आप इस match को साड़े 11 बज़े से देख सकते हो चलिए pitch report की बात करते हैं दोस्तों वैसे तो ये pitch batting और balling दोनों के लिए अच्छी है पर यहाँ पर जो extra help मिलती है वो spin गेंद बाजो को मिलती है वो थोड़ा जादा अच्छा करते हैं यहाँ पर इस ground पर जो last बैटिंग करने वाइल टीम ने 53 सेकंड बैटिंग करने वाइल टीम ने 69 जीते हैं यहां का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 239 का हाई एस्ट इसकोर इंडिया और लोज्ट इसकोर भांगलादेश का मात्र 58 अन 10 विकट के नुकसान पर scoring pattern की बात कर लें तो 200 से कम का स्क और यहां पर बार बार बनाए है हैट टो एड मैचस की बात करते हैं तो बांगलादेश की तरफ से इनके दो बड़े पिलर इस मैच में नहीं खिलने वाले फर्स्ट इनके कैप्टन तमीम इकबाल इंजरी के इश्यू की वज़से इस सीरी से रूल आउट हो गए हैं लेवल नहीं है इनकी जगे शारिफुल इसलाम को टीम में एड किया गया और इस मैच में हो सकता यह खेल भी सकते हैं साथ में यह बांगलादेश टीम की पॉसिबल प्लेइंग लेवन हो सकता इसमें आपको एक दो चेंजिस देखने को मिल सकते हैं और लीटन दास जो है व इस ग्राउंड पर 15 मैच में 233 कियें अनामूल हक की बात करते हैं लास्ट मैच अच्छा गया है 69 करके आ रहे हैं साथ में इंडिया इकलाफ 4 मैच में 121 रन इस ग्राउंड पर 19 मैच में 447 रन कियें शाकीब लहसन इंपोर्टन प्लेर रहने वाले इस ग्राउंड पर आप इनका पर्फिमेंस देखेंगे लास्ट मैच अच्छा नहीं गया सेक्ट लास्ट मैच भी अच्छा नहीं गया है साथ में पर आप यहां पर यह देखिए इंडिया इकलाफ 18 मैच में 591 रन 19 विकेट साथ में इस ग्राउंड पर 85 मैच खेल चुके जिसमें 253 रन और 200 122 वि इस ग्राउंड पर 91 मैच खेल चुके जिसमें 2616 रन बना चुके दोस्तों इनका भी रिकॉर्ट अच्छा रहता इस ग्राउंड पर आफिफ उसेन की बात करते हैं लास्ट मैच इनका अच्छा नहीं गया सेक्ट लास्ट मैच अच्छा करके आ रहें इस ग्राउंड पर ती 279 मैच खेलें जिसमें स्कोर अच्छा किया है टोटल 1773 बना चुके और 258 मैच इसमें गेंदवाजी करके 30 विकेड भी निकालें जियां दोस्तों मेहंदी हसन मिरास की बात करते हैं लास्ट के दो मैच तीन मैच इस आप देखो कि तो अच्छा करके आ रहें दो विकेड त आपको बताओं बैटिंग देखिए इंडिया क्लाफ दो मैच इसमें चोहतर रन पर विकेड नहीं निकाला है पर दोस्तों यह बैटिंग अच्छी खासी करना जानते हैं अच्छा स्कोर भी करके दे सकते हैं पचास रन भी बना सकते हैं जिए दोस्तों साथ में इस थार रन किये थे नौट आउट रहते हैं इस ग्राउंड पर दो मैच इसमें चार विकेड निकाल चुके हैं दोस्तों और यह इंपोर्टेंट पर क्यों है क्यों है क्यों यह डैथ ओवर में भी गेंदवाजी करेंगे जिया दोस्तों नसूम एहमत की बात करते हैं लास्ट मैच इसमें 20 विकेड निकाल चुके हैं जी हां दोस्तों अच्छी गेंदवाजी करते हैं इंडिया ख्लाव साथ में इस ग्राउंड पर 21 मैच में 47 विकेड निकाल चुके हैं काफी इंपोर्टेंट पिक रहने वाले हैं दोस्तों इंडियन टीम की बात कर लें तो मैच के लिए अवेल लेवल नहीं है इनकी जगें उम्रान मलिक को टीम में एड किया गया और यह हो सकता आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं प्लेंग लेवन में साथ में प्लेयर पर्फॉमेंस की बात करते हैं और कुछ इस तरह की प्लेंग लेवन आपको देखने को मिल सकते हैं रोई शर्मा की बात करते हैं लास्ट के मैच इस कुछ खास नहीं गया वर्ल्ड कप में बिल्कुल खराब पर्फॉमेंस था यह जो 28 आप देख रहे हो यह साथ 27 गेंदों पाये थे की 20 फॉर्मेट में जी हां दोस्तों साथ में दोस्तों आप देखोए तो बांग बारिस की वज़े से कैंसल हो गया था सेकंड लास्ट मैच भी बारिस की वज़े से कैंसल हो गया था फर्स्ट मैच हुआ था उसमें 72 रन लोने किये थे जी हां दोस्तों साथ में बांगलेदेश के खिलाफ 8 मैच में 317 इस ग्राउन पे भी 5 मैच खेल चुके जिस में साथ में दोस्तों बांगलेदेश के खिलाफ 12 मैच में 680 कियें साथ में इस ग्राउन पे 14 मैच में 786 रन कियें जी हां दोस्तों केल रहूल की बात करते हैं लास्ट में इनका आप देखो कुछ खास नहीं गया लेकिन इस मैच लास्ट के दो मैच आप देखो इस वाले को छ करेंगे या फिर पांच वे नंबर पर बैटिंग करने के लिए आएंगे यह देखने वाली बात हैं दोस्तों श्रेश की बात करते हैं तो अच्छी फॉर्म में लास्ट मैच में 49 किये गए ते साथ में इस मैच में असी रन करके गए इनका भी डाउन देखने वाला होगा यह चौते नंबर पर बैटिंग करने के लिए आएंगे या पांच वे नंबर बैटिंग करने के लिए आना चाहिए आपको क्या लगता कमेंट करके ज़रू बतेगा रिशब पंत दोस्तों इनकी फर्म देखिए रीसेंट फर्म बहुत जादा खराव है सिंगल डिजित 10-15 के आसपास काही स्कोर यह कर पा रहें आपको क्या लगता है प्लेइंग 11 में इनको होना चाहिए नहीं होना चाहिए कॉमेंट करें साथ में दोस्तों बांगलादीस क्लफ एक मैच में खेला है जिसमां 48 कि हैं चलिए बात करते हैं वाशिंग्टन सुंदर की लास्ट में वि विकेट निकाला है यह भी बैटिंग अच्छी खासी करना जानते हैं और इस ग्रांट पर असरदार साबित रहेंगे साथ में दोस्तों बांगलादेश के खलाफ आप देखो एक विकेट निकाले और दोस्तों इस ग्रांट पर तीन मैच इसमें तीन विकेट इन्होंने नि दोस्तों अगर यह खेलते हैं तो गैशी बैटिंग अच्छी खासी करना जानते हैं पर यह आपको 20 30 बनाके ईसली दे सकते हैं और गयास उम्रान मलिक खेलते हैं इनके बार आपको पता है अच्छी गती से गेंदवाजी करते हैं डेर्सों के आसपास भी ये बॉलिंग डाल देते हैं लास्ट मैच आप देखोगे तो एक विकेट निकाला है सेकंड लास्ट लेकिन थर्ड लास्ट एक विकेट इस मैच में दो विकेट और गैस ये मैच विकेट लास्ट किया था पर दोस्तों आप देखोगे तो ये बैटिंग भी अच्छी खासी करना ये भी जानते हैं हैड टो एड रिकोर्ट्स की बात करते हैं जब दोने ही टीमें एक दूसरे के अगेंस्ट खेलती हैं तो कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉमेंस करते हैं सबसे पहले रोही श्रमा पर दोस्तों इनकी रीसेंट फॉर्म अच्छी नहीं चल रहे हैं तेरा मैच मेच छैसो साथन के हैं शिकर धमन विराट कोली केल रहूट तसकीन एमद फर्स्ट मैच के लिए अविल लेवल नहीं रहेंगे साथ में नीचे देखोएं मुस्तेफे जुर रहमान साथ मैच में 20 विकेट निकालें और दोस्तों मौहमद शमी मौहमद शमी भी जो हैं वो फर्स्ट मैच के लिए अविल लेवल नहीं है साथ में venue records की बात करते हैं इस ground पर कौन से players अच्छा performance करते हैं सबसे पहले शिकर धवन, विराट कोली, मेंदी हैसन, मिराज और दोस्तो इस match में यह असरदार साबित रहेंगे जी हां दोस्तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से तसकीन अमद नहीं हैं और मुस्तिफे जूर रहमान रहने वाले हैं पर पहले मैं आपको इस app के बारे में बताना चाहता हूँ इस app का नाम mymaster11 है app का link को referral code में description box में दे दिया है आप वहाँ से इस app को download कर सकते हो साथ में referral code का use करोगे तो आपको 100 रुपे का bonus मिलेगा जिसका आप use 100% कर सकते हो मैं आपको league भी दिखा देता हूँ तो दोस्तों आप आप देखोगे इस league में आप 100% bonus का use कर सकते हो और इस league को आप 1 team नहीं 2 team नहीं बलकि पूरी 5 team के साथ join कर सकते हो मैं आपको live join करके दिखाता हूँ तो मैंने आपको team already create कर रखी है 5 चलिए मैं इनको join करता हूँ तो simply आपको यहाप अपनी team select कर लेनी है तो मैंने आपको अपनी team जो है वो select कर लेनी है 5 team उसके बाद आपको क्या करना है join पे click कर देना है जैसी join contest पे click करोगे तो हमारा जो contest है वो successfully join हो गया है आप यहापे देख सकते हो हमारी 5 तीम है यहापे league में उतर चुकी है मैं आपको अंदर चलके भी एक बार दिखा देता हूँ तो यहापे leader board पे आ जाते हैं तो यहापे आप देख सकते हो हमारी 5 तीम है यहापे successfully join हो गई है साथ में दोस्तों आप इस mega contest को भी join कर सकते हो जिसमें आपका 10% bonus यूज हो जाएगा और आप 11 तीमों के साथ join कर सकते हो और यह जो contest है confirm contest है league full हो चाहे now cancel नहीं होती है मेरा जो highly investment रहता है वो दोस्तों यहाँ पर ही अब रहता है क्योंकि यहाँ पर जीतना आसान है competition ना के बराबर एक बर आप try करके देखो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाल है और दोस्तों यहाँ का जो minimum withdrawal है वो मातर 50 रुपे का है 50 रुपे होती आप यहाँ से withdraw ले सकते हो और काफी सारे आपको यहाँ पर sports पी मिल जाते है जिस भी sports में interest सकते हो आप यहाँ पर खेल सकते हो एप का link को referral code मैं description box में दे दिया है वहाँ से आप download कर सकते हो referral code का use कर लोगे तो 100 रुपे का आपको free का bonus मिल जागा जिसका आप इस 100% bonus वाई लीग में fully use कर सकते हो विकिट कीपर section की बात करते हो तो मैंने आप रहीम को पिक किया options की तरफ चले तो KL Rahul की option है इनको try कर सकते हो रिशब पंद को दोस्तों मैं बिल्कुल suggest नहीं करूँ है grand league की किसी एक team में आप इनको try कर सकते हो recent form इनकी बहुत ज़्यादा खराब चल रही है पर आप ऐसे लोकेश राहूल को try करना चाहते हो इनको कर सकते हो अच्छे पिले रहे है चलिए बात करते है बैटिंग की तो यहाँ पर मैंने चार बैट्समन पिक है सबसे पहले विराट कोली को लिया है इनके बाद आप देखो शिकर धवन लेटन दा जो की team के captain है और मैंने श्रेश अईयर को पिक है options की तरफ चलते रोही शर्मा को ट्राय कर सकते हो दोस्तों पर इनकी भी recent form अच्छी नहीं grand link में ट्राय करिएगा ज्यादा बहतर रहेंगे साथ में आफिफ उसेन को ट्राय कर सकते हो अनमुल हक को कर सकते हो यहाँ पर नजमल उसेन शान्तों की बात करते हैं कोड़े डाउटफल रहने वाले इनके बारे में अगर कोई न्यूस आती है तो टेली ग्राम पर मैं आपको अपडेट कर दूंगा और बाकी नीचे के विराज के साथ ही जाने वाला हूं एक और आपके पास है यहाँ पर महमुद दुल्ला की आप इनको ट्राय करना चाटब कर सकते हो थोड़ी बहुत आपको बॉलिंग भी करके दे सकते हैं चलिए बॉलिंग में चलते हैं तो यहाँ आप मैंने सबस्पहले मुहमाद सिराज को पिक एक इनके बाद मैंने आप पर हसन महमुद को लिया है और मैंने उम्रान मलिक को पिक जिहां दोसों अच्छी गती से गेंदबाजी करते हैं और मुझे लगता है यह मैच खिलने वाले हैं चलिए ऑप्शन की तरफ चलते हैं मुस्तफे जुर्रहमान के साथ जा सकते ह अच्छी इस घ्राउंड पर साबित हो सकते हैं तो इनको भी आप त्टराए कर सकते हो चलिए कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते हैं दोसल्टो काटन आप देखें मेरे शाकी बॉल हसन रहने वाले वासल कैप्टन मैंने आप देख और तो विराठ कोली को बना है च यहाँ पर आप Captain के तौर पर शिकर धवन को ट्राय कर सकते हैं यह एक अच्छी option आपके लिए बन सकते हैं साथ मेहंदी असन मिरास को भी आप ट्राय कर सकते हैं अगर थोड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो चलिए अब अपनी second Grand League की टीम देखते हैं दोस्तो यह काफी different team है इस team में आप देखुए तो मैं यहाँ पर दीपक चहर को लेके आया हूँ महमद दुल्ला को लेके आया हूँ और इसलाम को मैं इस team में लेके आया हूँ कैप्टन आप देखो मेरे शिकर धवन रहने वाले वाइस कैप्टन में हैं पर मेंधी हसन मिरास को बनाए जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से हमको पॉइंट्स देने वाले है दोस्तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी चलिए हम team का preview देख लेते हैं इसलिए मैं explain नहीं करूँगा चलिए अब अपनी थर्ड टीम देखते हैं दोस्तो इस team को मैंने इंडिया के point of view से बनाए अगर इंडियन टीम बैटिंग और बॉलिंग दोनों से अगर अच्छा करती है तो उस condition में ये team हमारी grand link में बहुत अच्छी rank दिला जाएगी साथ में आप आप इस captain मैंने सिराज को बनाए यहाँ पर अगर आप थोड़ा और रिस्क लेना चाहते हो तो यहां से मलिक को ट्राइक कर सकते हो अगर खेलते हैं तो इनके साथ जा सकते हो या फिर दोस्तो आप यहां से अक्षर पटेल को ट्राइक कर सकते हो चलिए अब अपनी फोर्थ टीम देखते हैं दोस्तो इस टीम में मैं लोकिश रहूल को लेकर आया हूँ साथ मैं आफिव हुसेयन को मैंने टीम में एट किया है और यहां पर आपको मुस्तिफिजुर रह्मान देखने को मिलने वाले कैप्टर हमारे श्रेश अईयर रहेंगे इनफॉर्म पिले रहें लगातर अच्छा पर्फॉमेंस कर रहें अगर चौथे नंबर में बैटिंग करने के लिए आते हैं तो मुझे लगता कुछ अच्छा स्कोर दुबार हमको बना के दे सकते हैं साथ में वाइस कैप्टन वाशिंग्टन सुंदर रहने वाले अगर इनकी बैटिंग आ जाती है तो मुझे लगता तीसन के आसपास यह आराम से बना देंगे साथ में बालिंग में भी एक दो विकेट निकाल सकते हैं क्योंकि जो पिछ है वो गाइस स्पिनर्स को काफी फेवर करती है चलिए अब अपनी फिफ्ट टीम देखते हैं दोस्तों यह हमारी सेकिंड लास्ट टीम है जो कि थोड़ी सी बालिंग फेवर टीम है आप यहां पर देखोगे तो इस टीम में आपको दीपक चैर, मुहमद सिराज, हसन महमुद, मलिक और दोस्तों आपको शरिफुल इसलाम पांचों देखने को मिलने वाले कैप्टन जो रहेंगे, अक्षर पटेल रहेंगे, वाइस कैप्टन शाकिबुल हसन को बनाए और आपको आपर विराट कोली, लिटन दा, श्रेश, अयर देखने को मिलेंगे और विकेट केपर स्ट्रेक्चर में आपको रहीम देखने को मिलने वाले जी हां दोस्तों, चलिए अब अपनी लास्ट टीम देखते हैं, दोस्तों यह हमारी सिक्स टीम है, जो कि काफी रिस्क है, क्यों इस टीम में आपको रिशब पंत देखने को मिलने वाले, रोई शर्मा आपको देखने को मिलने वाले, दोनों काफी रिस्की प्लेने, जिनकी फर्म बहुत खराब चल रही है, अगर कुछ अच्छा स्कोर कर जाते हैं, बाई चांस कर जाते हैं, तो उस कंडिशन में ये टिम मारी अच्छा कर जाएगी, क्योंकि दोस्तों, रिशब पंत और रोई शर्मा का स्लेक्शन परसेंटेज कम ही रहने वाला है, जी हां दोस्तों तेज गती से गेंदबाजी करते हैं, डेर सो के आसपास की गती पर भी बॉलिंग ये करना जानते हैं, साथ में आप बागी चेंजिस आप यहां पर देख सकते हो, दोस्तों ये हमारी फाइनल टीम से नहीं है, फाइनल टीम से आपको टेलिग्राम चैनल पर ही मिलेंगी, य ये हमारा टेलिग्राम चैनल है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जॉइन जरूर कर लिजए, क्योंकि टॉस होने के बाद, इस मॉल लिक की और ग्रेंड लिक की टीम में आपको पर प्रोवाइड कराता हूं, तो यहां पर जरूर से जू दोस्तों, एक बर आप जाके टीम जरूर देखेगा, और पॉइंट्स का आप डिफ्रेंट्स जरूर देखेगा, जियां दोस्तों, और मैच इसका भी आप डिफ्रेंट्स जाके जरूर से देखेगा, और अगर आपको वीडियो पसंद है, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लीजेगा